ये BSc BCom Part 1 में जिस छात्र को भी यहाँ पे कॉलेज पसंद नहीं आया है, यानी कि जो वो कॉलेज चूज किए थे उस कॉलेज में उनका नाम नहीं मिला है, जो कॉलेज उन्हें मिला है वो उन्हें पसंद नहीं है, या वो सब्जेक्ट चेंज करना चाहते हैं यानी स्ट्रीम चेंज करना चाहते हैं और कॉलेज चेंज करना चाहते हैं, तो कैसे वो स्लाइड अप करेंगे, इसके लिए क्या करना होगा, क्या स्लाइड अप करने से उनका नाम जो है मनपसंद कॉलेज में उन्हें मिल जाएगा या नहीं मिलेगा, इसके लिए यहाँ पे पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिए। अगर आप भी कॉलेज चेंज करना चाहते हैं, अगर आपको भी मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है, चाहते हैं कि मुझे मनपसंद कॉलेज मिले, तो ये वीडियो आपके लिए है, पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे Admission शुरू हो गया है। पहले दिन Admission में देखा गया है तो 135 विद्यार्थी जो है वो यहाँ पे Admission शामिल हुए, जिसमें 120 नामांकन लिए, बाकी 15 विद्यार्थी जो है वो नामांकन नहीं लिए। अब देखिए यहाँ पे कारण क्या हो रहा है कि बहुत सारे छात्रों को ये लग रहा है कि उन्हें जो कॉलेज मिला है उनका मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है। ऐसे में वो अगर Admission ले लें तो उन्हें लगता है कि अगर Admission ले लिया तो फिर तो मेरा कैरियर बर्बाद हो जाएगा, तो इस वजह से वो क्या कर रहे हैं, वो Admission नहीं ले रहे हैं। लेकिन अगर वो Admission नहीं लेते हैं तो क्या उनका सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा? तो इसका जवाब है नहीं। अगर आपको मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है, आप Admission नहीं ले रहे हैं, तो आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। आपको उसके लिए स्लाइड अप करना होगा, बिना स्लाइड अप के आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। तो इस वजह से अगर आप Admission नहीं लेते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है, सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। कैसे क्या करना है पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। यहाँ के लिए मैं सीधे यहाँ पे बिहार हेल्प पे क्लिक कर रहा हूँ, बिहार हेल्प डॉट इन पे आपको लेके जा रहा हूँ। जब यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। अब देखिए जिस यूनिवर्सिटी में आपको स्लाइड अप करना है उस यूनिवर्सिटी को आपको यहाँ पे क्या करना है, सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने Patliputra University को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे करने के बाद स्लाइड अप के लिए आपको दिक्कत ना हो इसके लिए डायरेक्ट लिंक पे आप क्लिक करके भी स्लाइड अप कर सकते हैं। तो नीचे की ओर जाएंगे, बस पूरी वीडियो ध्यान से आप देखते रहिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको लिंक मिलेगा मेरिट लिस्ट भी डाउनलोड करने का और स्लाइड अप करने का भी। आप देखेंगे यहाँ पे तो आप डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर भी यहाँ से आप, आप स्लाइड अप कर सकते हैं। जब लॉगिन करेंगे, वहाँ पे जाके लॉगिन करेंगे तो आपको स्लाइड अप जो है वो ऑटो स्लाइड अप जो है वो आपको दिखेगा कि आपका ऑटो स्लाइड अप होगा। लेकिन वहाँ पे कुछ ध्यान रखने वाली बात होगी, जो क्या ध्यान रखने वाली बात है ये देख। स्लाइड अप करने से पहले आपको कटअप जो है वो यहाँ पे देख लेना है कि किस कॉलेज का कटअप कितना रहा है और किस कॉलेज में आप जो है स्लाइड अप करने जा रहे हैं, जिसका पीडीएफ जो है वो आपकी वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। जैसे पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेंगे और पीडीएफ यहाँ पे देख लेंगे कि किस कॉलेज का कटअप जो है वो यहाँ पे आ, कितना रहा है और कितना आपका नंबर है, है ना। उसी नंबर के अनुसार जो है कॉलेज चूज करें। अब ऐसा ना हो कि किसी कॉलेज का कटअप जो है बहुत हाई चला गया है और वो कॉलेज आपको नहीं मिला है। जैसे मान लेंगे यहाँ पे आ, इस कॉलेज का देखा जाए एन कॉलेज का, एन कॉलेज का इकोनॉमिक्स में यहाँ पे देख सकते हैं कि 79% कटअप गया है, इंग्लिश में 80% कटअप गया है। और कोई छात्र का मान लीजिए 60% नंबर है और वो एन कॉलेज चाह रहा है और उस कंडीशन में वो एडमिशन नहीं ले रहा है और फिर से स्लाइड अप करके फिर से एन कॉलेज सेलेक्ट कर रहा है, उस कंडीशन में सेकेंड मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आएगा। तो आप एक बार अपना कटअप को अपने नंबर से ज़रूर मिला लें स्लाइड अप करने के पहले, कि आप कटअप ये देख लें कि जो कटअप आ रहा है उसके अनुसार आपका नंबर है तो ही आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। सेकेंड मेरिट लिस्ट में कटअप ज़्यादा कमेगा नहीं, ठीक है, पाँच परसेंट से ज़्यादा कटअप सेकेंड मेरिट लिस्ट में आपका नहीं कटेगा, नहीं कमेगा, ठीक है। तो ये देखते हुए आपको स्लाइड अप करना है। अगर पाँच परसेंट के आसपास कमी है, एटी परसेंट है कटअप, अगर आपका सेवेंटी फाइव परसेंट है तो आप स्लाइड अप का रिस्क लें, नहीं तो स्लाइड अप का रिस्क नहीं लें, जो कॉलेज मिला है उसमें एडमिशन लें। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है बोर्ड की तरफ से, बोर्ड की तरफ से बोल दिया गया है कि आपको मन चाहे कॉलेज का इंतज़ार जो है वो आपको नहीं करना है, ठीक है। जो कॉलेज मिला है उस कॉलेज में आप नामांकन ले लें, ये आपका बोर्ड कह रहा है और यूनिवर्सिटी कह रही है। तो इस कंडीशन में यूनिवर्सिटी का ये कहना है। लेकिन अगर आपको, जैसा कि मैंने बताया कि स्लाइड अप करिए, स्लाइड अप तब करिए जब जिस कॉलेज को आप सिलेक्ट कर रहे हैं उसमें पाँच परसेंट का अंतर आपको लगता है, तो ही स्लाइड अप ऑप्शन चुने, तभी आपका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, नहीं तो सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। कैसे करना है आपको मैंने बता दिया, लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद जो है कोने में आपका ऑटो स्लाइड अप दिखेगा, उसे सेलेक्ट कर लेना है, आपका स्लाइड अप जो है वो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। एक से दो दिन में स्लाइड अप के लिए वहाँ पे ऑप्शन भी देने लगेगा, अभी ऑप्शन फिलहाल नहीं दे रहा है, ठीक है। तो जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पे आपको मिलती रहेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाइए फटाफट तरीके स्लाइड अप करिए अगर कॉलेज पसंद नहीं है तो। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें, कोई भी दिक्कत है कमेंट कीजिए, अगले वीडियो में उसे शामिल करने की कोशिश जरूर से जरूर करेंगे।